Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ हम सभी का फेवरेट ब्रेड ऑमलेट, और ये झटपट से बन जाता है और घर में सभी को पसंद आता है। बच्चे से लेकर बड़े तक ऑमलेट खाना सभी को पसंद आता है और ये ब्रेड ऑमलेट तो झटपट से बन जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो हमने यहाँ पर लिया है थोड़ा सा प्याज, जिसको हमने बारीक काट लिया। ये आधा प्याज है, लगभग मीडियम साइज़ का जो आधा होता है। और यहाँ पर दो हरी मिर्च, इसको भी हमने बारीक काट लिया है यहाँ पर। और ये हमने लिया है दो अंडे। और यहाँ पर हमने कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। ब्रेड हमने जो है बड़े वाले साइज़ का जो होता है वही हमने लिया है, और जो वाइट ब्रेड आता है ना वही आपको लेना है। तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक कोई भी बर्तन जिसमें हमें मिक्स करना है अंडे को। तो उसमें हम डाल देंगे यहाँ पर प्याज और हरी मिर्च। तो हमने यहाँ पर लिया है एक बड़ा वाला ग्लास है, वही हमने ले लिया है मिक्सिंग करने के लिए। आप कोई भी कटोरी या किसी में भी मिक्स इसको कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर दो अंडे का एक साथ बनाऊंगी, आप चाहे तो एक अंडे का भी बना सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम इसमें अंडा तोड़ करके डाल देते हैं। तो दोनों अंडा को हम तोड़ करके डाल देंगे। अगर इसको थोड़ा सा आप ज़्यादा चटपटा सा बना सकते हैं तो आप इसमें हल्का हल्का मसाला भी डाल सकते हैं, जैसे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अगर थोड़ा सा इसको आप स्पाइसी बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा चटपटा बनाना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर सिर्फ प्याज और हरी मिर्च लिया है और नमक। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे लगभग दो मिनट के दो मिनट तक, जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो ये हमारा मिक्स होके रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हमने गैस पर तवा रख दिया है। तवा लिया है हमने यहाँ पर डोसा बनाने वाला जो तवा है वही हमने लिया है, वो थोड़ा बड़े साइज़ का है तो इसलिए मैंने यही लिया है। आप कोई भी पैन में भी बना सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे एक बड़े चम्मच के लगभग तेल। यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल डाला है, आप कोई भी तेल यूज कर सकते हैं, जो भी तेल आप खाते हैं वो यूज कर सकते हैं इसमें। इसको हम पूरे तवे पर फैला देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और तेल को हम अच्छा से गर्म होने देंगे।
तो यहाँ पर हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और दोबारा से एक बार हम मिक्स कर देंगे अंडे को। और ये देखिए मैं किस तरह से यहाँ पर डाल रही हूँ, ऐसे ही इसको डालना है और इस पर अब हम ब्रेड लगा देंगे। और जो साइड से जो एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको आप साइड से उठा करके इस तरह से चिपका भी सकते हैं इसमें। इससे क्या होगा, थोड़ा सा अच्छा सा शेप इसमें आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर इसीलिए लिया था बड़ा वाला तवा, जिससे आराम से ये ब्रेड इस पर आ जाए, क्योंकि ब्रेड जो था थोड़ा सा बड़े साइज़ वाला था, इसीलिए मैंने, मैं इसको यहाँ पर बड़े वाले तवा पर बना रही हूँ। और इसको हम एक तरफ से पकने देंगे। पकने के बाद अपने आप ही ये हट जाता है, तवा में से अपने आप ही छूट जाता है। और इसको पलट देना है और दूसरे साइड भी हम अच्छे से इसको पका लेंगे। और देख सकते हैं मैं यहाँ पर किस तरीके से पलट रही हूँ, बहुत ही आसानी से इस तरीके से पलट जाता है। वैसे जब पैन में आप पकाएंगे ना तो तब भी आप इस इस तरीके से इसको पलट सकते हैं। तो दोनों साइड से हम अच्छा से इसको क्रिस्प क्रिस्पी बना लेंगे, बहुत ही अच्छे से हम इस दोनों साइड से पका लेंगे। तो ये हमारा bread omelette बन करके तैयार है। इसको हम फिर से एक बार इसको हम फोल्ड कर देते हैं और साइड से हम हटा देते हैं इसको, जो एक्स्ट्रा जो ऑमलेट है ना साइड से उसको हम हटा देते हैं ताकि इसमें अच्छा सा शेप दिखे। और जब इसको आप फोल्ड करते हैं तो बीच में से जो थोड़ा सा कच्चापन रहता है तो वहाँ से भी आप अच्छे से इसको क्रिस्पी कर लीजिए। जब आप इसको ब्रेड के साइड पलट देंगे तो उस टाइम फ्लेम को लो कर लीजिए और इसको अच्छा से क्रिस्पी कर लीजिए। तो ये हमारा ऑमलेट ब्रेड बन के रेडी है। इसको हम सर्व कर लेंगे यहाँ पर केचप के साथ। और यहाँ पर हमने और भी बना लिया है। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा ब्रेड ऑमलेट बना है। और केचप के साथ ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं बिना केचप का भी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। वीडियो देखने के लिए thank you.